Ram Ram. Saraswati Jyotish Vigyan institute of astrology में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक व शेयर करें। आज मैं आपके साथ बात करने जा रहा हूं रोजगार से संबंधित समस्याओं के बारे में। हमारे पास जो लोग आते हैं उनमें से बहुत बड़ी संख्या में ऐसे लोग होते हैं जिनको काम धंधे की समस्या, नौकरी की समस्या होती है। लाखों उपाय करके देख लिए, हर जगह शीश नवाया, हर कार्य करके देखा, लेकिन बरकत कहीं से नहीं पड़ी। एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा काम बदला, लेकिन हालात ज्यों के त्यों। ऐसे कौन से कारण, ऐसी कौन सी स्थिति होती है जिसके कारण हमें व्यापार व नौकरी में स्टेबिलिटी नहीं मिल पाती, दिमाग परेशान हो जाता है। तो उसके बाद हर शख्स का ध्यान ज्योतिष के तरफ जाता है, क्योंकि एक जिज्ञासा मन में उठती है कि ऐसी क्या समस्या है, जाने तो सही हमारे साथ ऐसा हो क्यों रहा है। तो उसी अपने अनुभव के ज्ञान को मैं आपके साथ आज साझा करने जा रहा हूं। lal किताब में इसके बारे में बहुत सुंदर व्याख्या की गई है, बताया गया है कि ऐसी समस्याएं जब आए तो उसका कारण क्या होता है और उसका निदान क्या है। तो उसी कारण और निदान के बारे में मैं आपसे चर्चा करूंगा। मेरी एक बात को समझने की कोशिश करिए। आप किसी भी क्षेत्र में कार्य करते हो, ठीक है, मान लीजिए आपका व्यापार है, आपका व्यापार है और आपने वहां पर वर्कर रखे हुए हैं, या आप भाई भाई हैं, ठीक है, व्यापार कर रहे हैं मिलके, और जब अपने कार्यस्थल पर आप बैठे हैं, ऐसे एग्जाम्पल आपको समाज में मिल भी जाएंगे, अपने कार्यस्थल पर आप बैठे हैं और आपका भाइयों भाइयों से या आपके जो वर्कर हैं उनका आपस में टकराव हो रहा है, वो आपस में लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, या आपके आपके भाई के साथ वैचारिक मतभेद है, तो ये जो वैचारिक मतभेद है आपके कार्यस्थल पर पूरे प्रभावी हैं। आपस में आपका क्लेश होने के कारण आप गाली गलौज तक पहुंच जाते हैं, हाथापाई तक आ जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या व्यापार हो पाएगा? नहीं, यानी कि आपका धंधा पूरी तरह से चौपट हो जाएगा। ऐसी ही कुछ स्थिति ग्रहों की बनती है।
जिसे लाल किताब ज्योतिष विद्या में अंधे ग्रहों की कुंडली कहा जाता है। तो ये अंधे ग्रहों की कुंडली होती क्या है और इसका निर्माण कैसे होता है, पहले तो ये एक दो उदाहरण के साथ मैं आपको बताऊंगा, ज़्यादा एग्जाम्पल नहीं दूंगा। बाकी आप अगर ज्योतिष नहीं जानते तो किसी विद्वान से मिलकर लाल किताब के इस बारे में जान सकते हैं, लाल किताब का वो जानकार हो। नहीं तो अगर आप विद्वान हैं तो आप मेरी बात को समझ जाएंगे। एग्जाम्पल एक दो दूंगा, ठीक है। तो आइए समझते हैं कहानी है क्या आखिर। तो ये समझ लीजिए कि ये आपकी जन्म पत्रिका का चार्ट है, या ये चार्ट किसी की भी जन्म पत्रिका का हो सकता है। इसमें यहाँ पर राशि कोई भी हो सकती है, यहाँ पर राशि कोई भी हो सकती है। इसका लाल किताब के अनुसार इतना महत्व नहीं होता जब इसका फलादेश किया जाता है। तो ये जब हम गिनते हैं यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस, ये जो दसवां भाव होता है ना जन्म पत्रिका का, ये कर्म स्थान है। कर्म स्थान और किस्मत का मैदान, यानी कि हमारी किस्मत यहीं से निर्धारित होती है। हम कार्य करेंगे तो ही हमारी किस्मत बनेगी, और जो हम कर्म करेंगे उस कर्म को करने से ही हमें लाभ यानी कि धन की प्राप्ति होगी। तो ये खाना नंबर दस जिसे हम कहते हैं, जिसका मालिक शनि है, ये बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है जब हमने धन कमाना है उस दृष्टिकोण से। अब इस खाना नंबर में ऐसी स्थिति क्या बनती है जिसके कारण ये समस्याएं हमको झेलनी पड़ती है, जिसको अंधी कुंडली कहकर पुकारा गया है। इस खाना नंबर में अगर आपस में कोई दो दुश्मन ग्रह या उससे ज्यादा आपस में दुश्मन ग्रह मिलकर बैठ जाएं तो वह कुंडली अंधे ग्रहों की बन जाती है। अंधे ग्रहों की कुंडली से तात्पर्य ये है कि वह जातक जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितना मर्जी व्यापार बदल ले, जितनी मर्जी नौकरी बदल ले, उसकी हालत अंधों जैसी होगी, उसे आगे दिखाई कुछ नहीं देगा, काम धंधा चौपट ही रहेगा, उसमें कोई बरकत नहीं पड़ेगी। ये दो दुश्मन ग्रह आपस में लड़ रहे हैं तो आपका ये खाना पूरा एक्टिव हुआ पड़ा है उन दुश्मनों की लड़ाई में, जिसके कारण इसका दुष्प्रभाव आपके कार्यस्थल पर पड़ रहा है। आप सेटिंग नहीं कर पा रहे। अब ये ग्रह जैसा कि मैंने यहां पर लिखा है मंगल और बुध, ये भी हो सकते हैं, ठीक है जी। इसके अलावा मान लीजिए उदाहरण के तौर पर मंगल बुध ना हो, यहां मंगल और केतु भी हो सकते हैं, ठीक है जी। अब ये स्थिति यहां पर बदल जा भी सकती है। ये देखिए बदलेगी कैसे, जैसे कि आपसी दो दुश्मन होते हैं ना, उनकी तासीर बदलती जाएगी। मान लीजिए यहां पर सूर्य और शनि है, ये भी परम शत्रु है, तो ये हो तो भी ये ग्रह अंधे ग्रहों की कुंडली। इसके अलावा अगर हम चलें यहां पर गुरु और शुक्र, ठीक है, तो स्थिति बदलती रहेगी, ठीक है, ग्रहों की स्थिति बदलती रहेगी, लेकिन खाना नंबर वही रहेगा। अब यहां पर बुध व गुरु भी हो सकते हैं, ठीक है, शुक्र और rahu भी हो सकते हैं। ये देखिए, शुक्र और rahu, ठीक है, ये भी स्थिति हो सकती है। इसके अलावा शुक्र के साथ यहां सूर्य भी हो सकता है। तो ऐसी स्थिति यानी कि भिन्न भिन्न स्थितियां बनती हैं। तो ये स्थिति अगर आपकी कुंडली में है, जैसे मैंने ये ग्रह बोले खाना नंबर 10 में, तो आप समझिए कि आपकी कुंडली अंधे ग्रहों की कुंडली है। अंधे ग्रहों की कुंडली से मतलब यही है कि जिंदगी कमाने की दृष्टि से अंधों की तरह बीतेगी, रास्ता और मंजिल का कोई पता नहीं होगा, रास्ता और मंजिल का कोई पता नहीं होगा। जिंदगी अंधेरे में हाथ मारते हुए बिना किसी सहारे के गुजरेगी। अब यहां पर तलाश होती है एक सहारे की, जो हमें रास्ता दिखा दे, जो हमें पार लगा दे और हमारा काम धंधा, हमारी रिज़्क चला दे। तो वो उपाय यहां पर किया जाता है अंधों को खाना खिलाने का। आमतौर पर lal kitab कहती है कि अंधों को खाना खिलाएं, लेकिन खाना नंबर 10 है तो कई लोगों का मत है कि हम 10 अंधों को अगर खाना खिला देते हैं तो हमारा कार्य क्षेत्र बढ़िया होने लग पड़ता है, हमारे काम चलने लग पड़ते हैं और हमारी नौकरी में भी अगर स्टेबिलिटी नहीं है तो स्टेबिलिटी आ जाती है। तो मैं यहाँ कहूँगा कि गिनती या संख्या का इतना प्रभाव नहीं है, उपाय ही काफ़ी है। आप अंधे को चाहे एक को, दो को, दस को, सौ को, पाँच सौ को खाना खिला दें, ये आपका सामर्थ्य है। अंधों को खाना खिलाने से आपका ये उपाय बेहद ही कारगर सिद्ध होगा। करके देखिए, अवश्य आपको लाभ होगा इस उपाय को करने से। हमने तो बहुत लोगों को ये उपाय करवाया और एक का भी बयान ये नहीं आया कि मुझे इससे लाभ नहीं हुआ। हर किसी को इससे लाभ हुआ। हाँ, स्थिति खाना नंबर 10 की ही रहे, दो दुश्मन ग्रह आपस में लड़ते हो खाना नंबर 10 में।
तो फिर आपको 100% इस जगह से इस उपाय को करने से लाभ होगा। तो अगर आप भी ऐसी किसी समस्या से पीड़ित हैं, अगर आपको तो मेरा ये कुंडली समझाने का ढंग समझ आ गया, अपनी जन्म पत्रिका आप सामने लेकर बैठे और अपने ग्रहों को समझ लें, अगर समझ आ गया तो ठीक है, नहीं तो किसी लाल किताब के विद्वांस को अपनी कुंडली दिखाकर अपना उपाय करें। सीधे सीधे उपाय ना करें, ज्योतिष को खेल ना समझे, ठीक है। ये बेहद बड़ी साइंस है, बिना समझे अगर कोई उपाय करेंगे तो हो सकता है वो आपको नुकसान कर जाए लाभ देने की जगह। तो इसलिए मैं यही कहूँगा, किसी भी विद्वान को आप अपनी पत्रिका दिखाकर अंधे ग्रहों की कुंडली आपकी है कि नहीं, अगर आप नहीं बात समझ पाए तो चेक करा के ये उपाय ज़रूर करें, आपको अवश्य लाभ होगा। तो जनहित में ये वीडियो जारी है, जिनको ये समस्या है वह ये उपाय करके ब्लाइंड आश्रम में या कई बार सड़कों पे हम देखते हैं कि लाइन लगा के एक के पीछे एक अंधे आपस में तो चलते जाते हैं। हाँ, एक समस्या मैं आपको और बता दूं, जो सड़क पे अंधे चलते हैं ना, उनको खाना खिलाने में दिक्कत बहुत आती है, क्योंकि इनको अगर ज़्यादा खाना खा लेना तो समस्या एक आ जाती है, प्रेशर पड़ जाता है, प्रेशर पड़ जाता है और इसलिए ये पानी और खाना बड़ी सीमित मात्रा में खाते हैं। जब ये सड़क पे निकलते हैं मांगने के लिए, अगर कोई भिखारी है या वैसे ही ये बाज़ार जाते हैं, तो ये लोग खाना नहीं खा के निकलते इतना, पानी नहीं पी के निकलते इतना कि रास्ते में कहीं मूत्र विसर्जन या प्रेशर पड़ गया तो बड़ी भारी समस्या हो जाएगी। तो आश्रम में ही जाना बेहतर है, क्योंकि सड़क पर मिल भी गया अगर कोई तो ये आपको खाना खाने से ना दे देंगे, जल्दी नहीं खाते, ठीक है। तो इस समस्या के कारण ही ये होता है। तो ब्लाइंड आश्रम में जाकर ही ये उपाय करें तो ये बेहतरीन उपाय है, आपको अवश्य लाभ देगा, करके देखिए। तो राम जी आपकी भली करें, गुरु की कृपा आप पर बनी रहे। जय माता दी।